तो यार लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि SUPERMAN और मैं और साथ ही में goku, हम तीनों गए थे Devil god को मारने के लिए, लेकिन हम तीनों में से कोई भी उस Devil god का बाल भी बांका नहीं कर पाए और फिर हम कैसे न तैसे यहाँ से बच के निकल आए। लेकिन अब मेरे पास पहले से भी अच्छा प्लान है। प्लान ये है कि Devil god ने serbian dancing lady को बुरी तरीके से पीटा था और serbian dancing lady अभी लेना चाहती है Devil god से बदला, लेकिन वो कैसे मारेगी वो तो हमने को नहीं पता। लेकिन अगर Devil god मतलब serbian dancing lady अपनी टीम में आ गई ना, तो Devil god के तो छक्के छूट जाने हैं, क्योंकि serbian dancing lady भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। भले ही वो Devil god को नहीं मार सकती, लेकिन पावरफुल तो वो है, तो उसको कैसे भी करके जो है मुझको अपनी टीम में लेना ही होगा यार। वो अभी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो चुकी है Devil god से, क्योंकि Devil god ने यार उसको धर दबोचा यार। Devil god ने उसको बहुत ही बुरी तरीके से पीटा, क्योंकि जो serbian dancing lady थी वो Devil god को अपना गुलाम बनाना चाहती थी और Devil god की आधी शक्तियाँ भी लेनी चाहती थी। इसीलिए जो है Devil god ने उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा पीटा। लेकिन अभी जो है serbian dancing lady devil god को मारना चाहती है, तो उसी के लिए अपन जो है serbian dancing lady को मनाएंगे कैसे भी करके, जिससे वो अपनी टीम में हो जाए, तो ये काम आसान हो सकता है। serbian dancing lady अब शायद अपनी टीम में जुड़ जाएगी, तो अपने लिए तो अच्छा ही है यार, अपनी टीम और भी ज़्यादा एक्सपेंड होगी यार। वैसे भी अपने पास बहुत सारे सुपर हीरो है, अपने पास Gojo है, goku है और साथ ही में अपने पास है यार SUPERMAN। वैसे SUPERMAN काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन अभी वो थोड़ा गम में है क्योंकि उसके दोस्त थोर और हल्क दोनों की दोनों मारे जा चुके हैं। तो इसी बात का तो जो है SUPERMAN को गम सता रहा है यार, वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो गया है और वो मारना चाहता है यार Devil god को, तो उसके लिए यार वो पूरा की पूरा पागल हो चुका है उनको मारने के लिए। अभी देखते हैं क्या होता है यार। अभी मैं तो जा रहा हूँ यार serbian dancing lady के घर पर, और SUPERMAN और ये जो है अपने दूसरे वाले घर पर है, जहाँ पर हम प्लानिंग करते हैं यार, सारी जितनी भी प्लानिंग करते हैं इन भूत वूत को मारने के लिए वो उसी जगह से प्लान करते हैं यार। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और घंटे के बटन को दबाना ना भूले। तो अपन तो यार ये अपनी ये वाली बुगाटी लेकर चल रहे हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है यार, इससे जो है आसान हो जाते हैं सारे काम, क्योंकि ये चलती इतनी तेज़ है, लिटरली में बहुत ही ज़्यादा तेज़ चलती है। लेकिन देखते हैं यार अभी जो है serbian dancing lady अपनी टीम में ज्वाइन होने के लिए मानेगी भी या नहीं, क्योंकि यार वो पहले अपनी दुश्मन हुआ करती थी, लेकिन उसकी अपने साथ दुश्मनी भी थी, लेकिन अभी जो है Devil god उसका दुश्मन है, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, ये बात तो आपने सुनी होगी। तो अभी अपन देख ही लेंगे कि दुश्मन का दुश्मन वाकई में दोस्त बनने लायक होता भी है या नहीं है। वैसे वो दोस्त बनने लायक तो नहीं है, लेकिन हमारी मजबूरी है, तो इसीलिए अपन गधे को भी बाप बना सकते हैं। हो हो हा, उस Devil god ने मुझको बहुत ही बुरी तरीके से पीटा, उसकी इतनी हिम्मत, मैंने उसको आज़ाद कराया, उसको ज़िंदा किया, लेकिन उसको मेरी कदर नहीं है।
उसने तो अपना वादा भी तोड़ दिया। हमारी गुंडों की बिरादरी में, डेविल्स की बिरादरी में कोई भी अपना वादा नहीं तोड़ता, लेकिन वो Devil god उसने अपना वादा तोड़ दिया है। अब मैं उसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली, लेकिन कैसे न कैसे करके तो मुझे उसे मारना होगा। मेरे पास उतनी शक्तियाँ तो नहीं है कि मैं Devil god को मार पाऊंगी। पता नहीं यार, कुछ तो ऐसा प्लान बनाना पड़ेगा जिसमें Devil god फंस जाए, फिर मैं उसको मार सकती हूँ। उसके लिए मुझे किसी ऐसे इंसान या सुपर हीरो की मदद लेनी होगी जो कि काफ़ी ज़्यादा ताकतवर फुल हो। लेकिन ऐसा कौन हो सकता है, कुछ समझ में नहीं आ रहा यार। फटाफट ऐसे इंसान या सुपर हीरो को ढूंढना पड़ेगा मुझको।
चलो तो यार मैं पहुंच गया हूं अभी जिस जगह पर जो है serbian dancing lady को पीटा गया है, तो शायद serbian dancing lady यहीं पर ही मौजूद होगी। अगर मौजूद होगी तो यार इससे यार पूरी कोशिश करूँगा मैं तो इसे अपनी टीम में लेने के लिए, क्योंकि यार इसको मैंने एक बार अपनी टीम में ले लिया तो अपन एक बड़े प्लान को अंजाम दे सकते हैं। वो प्लान मैं आपको serbian dancing lady से मिलने के बाद ही बता सकता हूँ, क्योंकि वो प्लान ही इतना ज़्यादा खास और यूनिक है कि serbian dancing lady मान ही जाएगी उस प्लान के लिए, और उसको भी तो बदला लेना है आखिरकार और Devil god को मारने के लिए। तो देखते हैं यार serbian dancing lady अपन से मानती है ये नहीं मानती, अपनी टीम ज्वाइन करती है या नहीं करती है। तो ये लो यार अपन पहुंच गए serbian dancing lady के बिल्कुल ही पास में। तो ये रही serbian dancing lady. हे serbian dancing lady, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तुम मेरी टीम में आ जाओ ताकि हम Devil god को मार सकें। मेरे पास एक सॉलिड प्लान है।
है यही वो इंसान है फ्रैंकलिन जिसकी मुझे ज़रूरत है Devil god को मारने के लिए। अगर इसका प्लान अच्छा हुआ तो मैं इसकी टीम ज्वाइन कर लूँगी, क्योंकि इसके पास एक से बढ़ के एक सुपर हीरो की टीम है जिसके ज़रिए जो है मैं Devil god को हरा सकती हूँ। बोलो फ्रैंकलिन, तुम्हारे पास क्या प्लान है?
तो सुनो serbian dancing lady, तुमको कैसे भी करके ये यकीन दिलाना है कि तुम Devil god की टीम में हो। हालांकि अभी तक तो तुम Devil god की टीम में ही थी, लेकिन अभी तुम मेरी टीम में आ गई हो। लेकिन ये बात अभी जो है Devil god को नहीं पता है कि तुम मेरी टीम में हो। तो तुमको बस उसको ये विश्वास दिलाना है कि तुम फ्रैंकलिन के टीम में हो, लेकिन तुम फ्रैंकलिन से बहुत ही बड़ा विश्वासघात कर रही हो, ऐसा उसको विश्वास दिला देना है। तब आगे का प्लान जो है वो तुमको अपने हिसाब से बता ही देगा, और जैसे जैसे वो प्लान तुमको बताता है वो प्लान तुम मुझको आकर बताना, मैं फिर उसको मारने की एक फुल प्रूफ प्लानिंग कर लूँगा। तो तुम्हारी बात समझ में आ गई?
मुझे कुछ समझ में नहीं आया फ्रैंकलिन, तुम क्या कह रहे हो? ये कैसी प्लान है? इसमें तो तुम ही यारी जान खतरे में है, मेरा तो कुछ नहीं जा रहा। मैं तो Devil god के लिए काम कर रही हूँ, मुझे ऐसा कहना है कि मैं फ्रैंकलिन के लिए काम कर रही हूँ और फ्रैंकलिन को धोखा दे रही हूँ, लेकिन इससे फ़ायदा क्या होगा?
तुम पहले serbian dancing lady इतना तो करो, आगे का प्लान मैं तुमको बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले तुमको ये ही करना है। जैसे जैसे मैंने कहा है बिल्कुल तुमको वैसे वैसे ही करना है। अगर एक भी चीज़ ऊपर नीचे हुई तो शायद तुम्हारी जान जा सकती है, Devil god तुमको मार भी सकता है अगर तुमने कुछ उल्टा सुल्टा बोल दिया तो।
अरे पता नहीं ये फ्रैंकलिन का प्लान कैसा है, लगता है ये फ्रैंकलिन क्लिंटन तो मेरी जान लेकर ही मानेगा यार। ऐसा भी भला कोई का प्लान होता है क्या? क्या पता कहीं ये अपने को धोखा दे रहा हो। मुझको नहीं लगता कि लेकिन ये धोखा दे रहा होगा, क्योंकि मैंने सुना है कि फ्रैंकलिन क्लिंटन को भी बहुत बुरा पीटा बताया है devil boss ने, तो शायद ये मुझको धोखा नहीं दे रहा होगा। तो यार फटाफट चलती हूँ, इस गैराज के अंदर ही devil boss मिलने वाले थे। ये रहे Devil god. अरे Devil god, Devil god, मैंने एक बहुत बड़ा काम किया है आपके लिए।
ऐसा बड़ा कौन सा तुमने तीर मार दिया है जो मैं खुश होऊंगा? मुझको बताओ तुम क्या करके आए हो, क्या गुल खिला के आई हो तुम serbian dancing lady? जो भी किया होगा तुमने तो कुछ गलत ही किया होगा।
नहीं Devil god, मैंने ऐसा किया है कि मैंने फ्रैंकलिन की टीम ज्वाइन कर लिया है और उसको विश्वास दिला दिया है कि मैं उसके साथ हूँ, लेकिन हकीकत तो ये है कि मैं तो आपके साथ हूँ, सिर्फ और सिर्फ Devil god के साथ। अब वो मुझको जो भी प्लान बनाता है वो सारे के सारे प्लान जो है मुझे बताता है।
अरे serbian dancing lady, पहली बार तुमने कोई अच्छा काम किया है, मैं तुम्हारे काम से काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। एक काम और करो मेरा कि तुम जो है फ्रैंकलिन क्लिंटन को जो है मेज बैंक पर दो बजे भेज दो, उसकी छत के ऊपर, मैं उसको वहीं पर ही ख़त्म कर दूंगा। बहुत ज़्यादा फुदकता है ना वो आजकल, उसको लगता है Devil god कोई खेत की मूली है जो वो उखाड़ कर फेंक देगा। तुम बस उसको मेज बैंक पर भेज देना कैसे भी करके।
जो हुक्म मेरे Devil god, मैं आपके लिए अपनी जान भी दे दूंगी। उस फ्रैंकलिन को बस मेज बैंक पर ही तो भेजना है, वो मेरी बात मान लेगा। आखिरकार उसने मुझको अपना कमांडर बना दिया है इस वक्त, तो वो मेरी सारी बात मानने लग गया है। अब मैं उसको दो बजे भेज दूंगी।
तो यार serbian dancing lady ने अपना प्लान जो है रेडी कर दिया है और अभी मुझको यहाँ से चुपचाप से निकल जाना है क्योंकि Devil god ने मुझको देख लिया तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ से यार चुपचाप से मैं निकल जाता हूँ बिना Devil god को पता लगाए। और serbian dancing lady अभी तक के लिए तो Devil god के पास ही रहेगी, उसको आगे का प्लान मैं बाद में बताऊंगा क्योंकि वो कुछ देर बाद जो है अपनी जो टीम हाउस है, जो कि अपनी टीम है पूरी की पूरी, जिसमें goku आ और बहुत सारे सुपर हीरोज़ हैं, वो सभी रहते हैं, तो वहीं पर ही जो है serbian dancing lady आ जाएगी। तो वहाँ पर वो सबको प्लान बताएगी नहीं, बल्कि मैं उसको उन सबको प्लान बताऊंगा, क्योंकि यार सुपरमैन काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है devil boss को लेकर। अगर उसको devil boss का पता मिल जाएगा, मतलब Devil god का पता मिल जाएगा, तो वो सीधा उसको अकेले ही मारने चले जाएगा, जो कि बहुत ही खतरनाक बात हो सकती है यार। तो फटाफट यार serbian dancing lady पहुँचे उससे पहले यार मुझको जो है टीम हाउस पहुँचना पड़ेगा और उन सबको बताना पड़ेगा अपने को करना क्या है। तो फटाफट चलता हूँ मैं घर पर। तो लो गाइस हम पहुँच भी गए हैं इस जगह पर। अभी जो है अपन अपनी गाड़ी को पार्क लगा देते हैं। तो ये है हमारा टीम हाउस, जो कि हमने जो है एक वीडियो में कवर नहीं किया है, तो इसको इसी वीडियो में अपन ने कवर कर दिया कि हम यहाँ पर अपनी टीम का जितना भी प्लान है वो यहीं पर ही जो है करते हैं, बनाते हैं। तो यहाँ पर अभी सभी मौजूद होंगे शायद तक। एक मिनट अंदर जाकर देखता हूँ ये क्या यार, serbian dancing lady तो मुझसे पहले पहुँच गई। हो सकता है इसने सारा प्लान बता दिया हो। goku से पूछता हूँ, goku इसने कुछ बताया क्या? अरे इसने सब कुछ बता दिया है। और तुमको पता है SUPERMAN जो है बहुत ही ज़्यादा तेज भाग गया। अरे यार वो कहाँ भाग गया? और ये तो मुझको नहीं पता, लेकिन वो भागा ही बहुत ज़्यादा तेज था कि मैं तो उसको देख भी नहीं पाया। और तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर? सर्बियन डांसिंग का प्लान तो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है और वो मेरा प्लान है, कोई serbian dancing lady का नहीं। serbian dancing lady अभी अपने टीम में है और अपने लिए काम करती है। तो मैं एक बार goku से मिलाता हूँ। तो goku तुम क्या कर रहे हो? आयला मैं तो यहाँ पर वीडियो गेम खेल रहा हूँ, मुझको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पर। तुम्हारी इस दुनिया में काफ़ी काफ़ी चीज़ें अच्छी है तो काफ़ी बुरी भी है। अरे यार तुमको बस गेम खेलने की पड़ी है, तुमको पता है ना क्या करना है? अरे मुझको सब पता है, मैं टाइम पर पहुँच जाऊँगा मेज बैंक पर। अच्छा तो यार यहाँ पर तो सब चीज़ सेट है, लेकिन यार ये SUPERMAN कहाँ गया यार? इसकी वजह से पूरा प्लान चौपट हो सकता है। अगर वो चले गया तो दिक्कत हो सकती है यार, क्योंकि फिर जो है devil god को पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि उसको शक हो जाएगा। मुझे तो केवल और केवल अकेले ही जाना था यार उस जगह पर। अभी मुझको जो है SUPERMAN को ढूंढना होगा। मुझको लगता तो यही है कि SUPERMAN जो है मेज बैंक पर ही गया है, तो मैं अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके फटाफट जो है अभी मेज बैंक पर जाता हूँ, क्योंकि गाड़ी से गया तो मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाएगा और तब तक जो है SUPERMAN कुछ भी कर सकता है, क्योंकि SUPERMAN अपना आपा खो चुका है इस वक्त के लिए। क्योंकि यार वो अभी सिर्फ और सिर्फ उसका एक ही मकसद है, वो है Devil god को मारना, क्योंकि Devil god ने जो है हल्क को और थोर को मार दिया है यार, तो उसके चलते ही ये सब हो रहा है। वैसे तो वो लोग मारा तो उनको serbian dancing lady नहीं था, लेकिन serbian dancing lady ने उसका नाम लगा दिया था Devil god पर, और ये सब मुझको ही पता है केवल और केवल, और खैर serbian dancing lady को, लेकिन ये बात हम उसको नहीं बता सकते, नहीं तो SUPERMAN जो है serbian dancing lady को ही मार देगा, जो कि अभी अपनी मदद कर रही है। लेकिन SUPERMAN तो यार मेज बैंक पर भी नहीं मिला, पता नहीं यार SUPERMAN गया तो गया कहाँ आखिर यार, कहाँ भटक रहा है वो।
उसकी खबर तो लेनी पड़ेगी यार। वैसे मैं उसकी खबर नहीं ले सकता क्योंकि यार वो अपन से ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन मैं उसको समझा ज़रूर सकता हूँ। तो मैं तो यार यहाँ पर उतर जाता हूँ और यार ढूंढता हूँ, क्या पता वो वापस से घर आ गया हो, गुस्सा शांत हो गया हो उसका। एक बार यार घर पर वापस से चलता हूँ। यार ये क्या, मैंने कुछ ज़्यादा ही लंबा जंप लगा दिया है। ये लो यार अपन चलते हैं घर पर। और ये लो अपन पहुँच भी गए हैं यार घर पर। अभी टीम हाउस जो है यहाँ पर यार मेरी गाड़ी कौन लेके गया है? खैर छोड़ो, गाड़ी वाड़ी का क्या है, गाड़ी आती तो आती जाती रहती है। लेकिन यार सुपरमैन आखिरकार कहाँ गया ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है यार मुझको, कुछ तो गड़बड़ है। ओहो मैं यहाँ पर छुप गया था, इसीलिए मैं फ्रैंकलिन क्लिंटन को नहीं दिखा, वरना फ्रैंकलिन क्लिंटन मुझको समझाता और मुझको अपने साथ ले जाता। लेकिन अब मैं अकेला Devil god को मार दूंगा फ्रैंकलिन आने से पहले। अब उसको पता चलेगा Devil god को सुपरमैन से दोस्तों को मारना उसको कितना ज़्यादा भारी पड़ सकता है। सुपरमैन हूँ मैं, सुपरमैन, और वो Devil god, तो Devil god वर्सेस सुपरमैन होगा अब काफ़ी मज़ा आएगा। मैं Devil god को बिल्कुल भी ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, उसने मेरे दोस्तों को मारा है। अब पता नहीं यार क्या होने वाला है। अभी जो है केवल और केवल एक मिनट ही बचा है अभी Devil god को मेज बैंक पर आने के लिए, लेकिन अभी तक अपने को सुपरमैन का पता नहीं मिला है। क्या करूँ यार, मुझे वहाँ पर जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, मुझको तो ये भी समझ में नहीं आ रहा। अपना यार पूरा की पूरा प्लान चौपट हो चुका है इस वक्त के लिए। देखते हैं अभी अगले एपिसोड में क्या होता है, तो बने रहिए अगले एपिसोड के लिए हमारे चैनल पर। तो जल्दी से हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।